बार दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिसकस करेंगे IC engine के important part camsoft के बारे में IC engine के part को दो तरह से categorize किया जाता है stationary और structure forming component और दूसरा होता है moving और mechanism forming component जो camsoft है या moving और mechanism forming component के अंतरगत आता है तो सबसे पहले देखते हैं कि जो camsoft है वो दिखने में कैसी होती है diagram आपको नजर आ रहा है जो camsoft है इसमें अगर हम बात करें अलग-अलग part होते हैं वो part इस प्रकार से हैं इसमें ये एक soft होती है soft के उपर cam lobes लगे होते हैं जिसे हम bumps भी कहते हैं इसके अत्रिक यहां पर इसमें एक timing gear होता है sprocket इसमें लगा होता है cam bearing journal होते है cam bearings भी होते हैं ये इसके main part होते हैं और camsoft को हम casting के दुआरा भी बना सकते हैं forging के दुआरा भी इसको बनाया जा सकता है और late या milling machine पर machining करके भी camsoft को manufacture किया जा सकता है इसको बनाने के लिए जो material हम इस्तेमाल करते हैं वो cast iron हो सकता है forged steel हो सकता है तो अब बात करते हैं कि जो camsoft है इसे किसलिए use किया जाता है एक प्रकार से जो camsoft है ये हमारा rotating part होता है ये rotate करता है और इसका main career होता है कि जो inlet और जो exhaust वालव होते हैं करना ये camsoft का main career रहता है ये सारा career cam lobes की मदद से किया जाता है अब बात करते हैं कि इसके जो function है उसको तीन तरह से categorize किया गया है पहला function होता है कि right time पर section stroke के दोरान जो inlet वालव होता है उसको open करना ताकि commission chamber में हवा, air या फिर air और fuel का जो homogeneous mixture है वो enter कर सके दूसरा exhaust stroke के दोरान timely exhaust valve को open करना ताकि जो commission chamber में मुझूद brunt exhaust gases है वो exit कर जाएं बाकी जो time बचता है जो compression या फिर expansion का time होता है उस दोरान inlet और outlet valve जो exhaust valve है उनको close रखना, ये main कारिया camsoft के दुआरा किया जाता है और camsoft के अगर हम बात करें ये जो crank shaft होती है उसके साथ ये connected होता है chain की मदद से या फिर belt drive की मदद से या फिर gear की मदद से ये आपस में connected होते हैं और जो crank shaft rotate करती है उस rotary motion को chain drive की मदद से sprockets की मदद से camsoft में भेजा जाता है और cam soft जो rotary motion होती है उसको reciprocate motion में उसको convert करने का कारिया भी करती है तो अब बात करते हैं कि जो अलग-अलग part है cam soft के उनका क्या कारिया रहता है सबसे पहले अगर हम बात करें जो cam soft में जो ये soft होती है soft एक परकार से sporting structure का कारिया करती है और जो engine running के दोरान जो भी fatigue load होते हैं उसको bear करने का कारिया भी यह करती है और cam soft के बाकी जो भी components हैं वो soft के उपर ही mounted होते है उसके बाद आता है cam lobe ये अगर हम देखें cam lobe आपको नजर आ रहा है यहाँ यह diagram में तो cam lobe का main कारिया क्या होता है कि जो valve है उसको open करना या फिर close करना और जो speed होती है cam lobe की वो basically engine speed पर ही depend करती है और जो soft होती है जब वो rotate करती है तो ये cam lobe भी rotate करता है और जो valves होते हैं उसको ये push करता है कि इसके मादियम से अगर आप देखें तो यहाँ पर जब valve open होता है और इसका जो ये वाला जो portion है तो जब ये उपर होगा ये वाली जो knob है तो उस दोरान lifter, push road और rocker arm की मदद से जो valve है वो open हो जाता है जब ये round part पे हमारा जो cam lobe आएगा उस दोरान क्या होगा कि जो lifter, push road और जो rocker arm है उसकी मदद से जो valve है ये बंद हो जाएगा तो इस परकार से valve को open और close किया जाता है जो cam lobe की position के आधार पर और ये जो rotation हमें मिलती है वो crank shaft से मिलती है जिसे chain drive, belt drive या फिर gear की मदद से camp shaft में transfer किया जाता है और उसके बाद हम यहाँ पर reciprocating motion में इसको change कर देते हैं उसके बाद जो next part है उसमें अगर हम देखें जो bearing journal की अगर हम बात करें ये भी rotating part होता है क्योंकि ये भी shaft mounted है तो ये भी rotate करता है जब shaft rotate करती है और एक परकार से ये जो follower होते हैं यहाँ पर अगर हम देखें ये वाला portion जो है जो lifter के साथ यहाँ follower के साथ ये काफी contact में रहता है ये जो cam bearing journal है और transform करता है rotary motion को ये linear motion में और एक परकार से shaft को correct position में hold करने का भी कारिया करता है और cam shaft के operation के दुरान friction losses को भी कम करने का कारिया करता है उसके बाद बात करते हैं cam bearing या bearing cell की अगर हम बात करें ये जो bearing journal होता है एक परकार से ये इसके उपर ही mount होता है और जो cam shaft की जो rotation है उसको smooth करने में मदद करता है और protect करता है जब कहीं बार क्या होता है कि जो engine failure हो जाता है तो उस दोरान wear and tear को भी ये protect करने में मदद करता है तो उसके बाद अगर हम बात करें एक होती है thrust plate जो यहाँ पर side में लगी होती है ये आप देख सकते हैं इस type से जो thrust plate basically sport करती है जो rear of the engine है जो पीछे की side होती है वहाँ उसको वो sport करने का काम करती है और ये जो cam होती है और जो timing gear होता है जो timing gear है और जो cam है उसके बीच में ये एक प्रकार से लगी होती है और front cover पर ये mounted होती है जो front cover होता है अब बात करते हैं कि जो crank shaft है वो कितने type की होती है crank shaft basically दो type की होती है एक होता है SOHC जिसका मतलब है single overhead crank shaft DOHC जिसका मतलब है double overhead crank shaft तो single का मतलब जैसे नाम से ही पता चलता है इस case में सिर्फ एक ही cam shaft का हम इस्तेमाल करते हैं और उस cam shaft के दुआरा ही जो inlet और exhaust जो valve है उन दोनों को control किया जाता है या operate किया जाता है और जो DOHC है double overhead crank shaft इस case में हम दो cam shaft का इस्तेमाल करते हैं एक cam shaft पर inlet valve को operate किया जाता है दूसरी cam shaft पर exhaust valve को operate किया जाता है तो अब बात आती है कि कैसे ये एक दूसरे से अलग है जो SOHC है इसका design अगर हम देखें वो simple design होता है जबकि DOHC का design complex होता है जो DOHC है ये advanced version होता है SOHC का और जो single overhead cam shaft है इस case में हम rocker arm का इस्तेमाल करते हैं जो आप यहाँ पर देख सकते हैं valve की moment के लिए लेकिन DOHC में rocker arm का इस्तेमाल नहीं किया जाता उसके बाद अगर आप weight की बात करते हैं हम इसका weight कम होता है DOHC का weight ज़्यादा होता है ठीक है क्योंकि इसमें part कम होते हैं इसमें extra अलग से camshaft यूज़ करते हैं तो इसका weight बढ़ जाता है initial torque जो HOHC है उसका ज़्यादा होता है जबकि DOHC का initial torque कम होता है maintenance की बात करें maintenance जो SHOHC इसको easily maintain किया जा सकता है इसकी maintenance cost भी कम होती है जबकि जो DOHC है इसकी maintenance थोड़ी difficult होती है इसमें number of parts ज़्यादा होते हैं performance की बात करते हैं SOHC की performance कम होती है DOHC की performance बढ़िया होती है valve timing की अगर हम बात करें क्योंकि जो valve timing है उसका effect पड़ता है engine की performance पर जो valve timing है वो DOHC के case में better होती है लेकिन SOHC के case में जो valve timing है वो disturbed होती है क्योंकि इस case में हम single camsoft का इस्तिमाल करते हैं noise की बात करें SOHC में noise ज़्यादा होती है जबकि DOHC एक परकार से silent operation करता है air flow की अगर हम बात करते है air flow DOHC में ज़्यादा होता है SOHC के comparison में अगर overall cost की बात करते हैं SOHC की cost कम होती है और DOHC की cost ज़्यादा होती है तो दोस्तो आज हमने इस वीडियो में आपके साथ discuss किया camsoft के बारे में camsoft का main career क्या होता है इसका material क्या होता है इसकी manufacturing process क्या होती है ये कितने type का होता है तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको like कर सकते हैं share कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ students के साथ और जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद आपका दिन सुब रहे कर सकते हैं